हेलो दोस्तो मैं हूँ आपका अपना दोस्त विवेक सकसेना और आप सभी लोग देखे रहे हो वीकिराज चैनल जी हाँ दोस्तो यदि आपको कोई कॉल करे और उसका नाम बोले आप भी ऐसा सेटिंग्स करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए खास है वीडियो को देखते रहे हैं दोस्तो चैनल पे पहली बार आएप चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तो आपको कोई भी ऐप इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है बस आप एक काम करिएगा कि आपका जो कॉलर ऐप होता जिससे कॉल करते हो आप उसको प्ले स्टोर में जाके अपडेट कर लिजिएगा क्योंकि जदातर यह जो सेटिंग हो रही है नए फोनों में हो रही है तो इस बात का ध्यान रखिएगा गूगल कॉल ऐप को हम ओपन कर दिये है जो कि गूगल दौरा प्रवाइट किया जाता है तो इस पर क्लिक कर दीजिए और इस पर click करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का interface देखने को मिल जाएगा जो भी आप call care होगे यहाँ पर so होगा अब right में आपको three dot देखने को मिल जाता है तो आपको just three dot पर click कर देना है उसके बाद यहाँ पर settings का option देखने को मिल जाता है तो चलिए color ID announcement पर हम click कर देते हैं उसके बाद यहाँ पर announce color ID और यह दो option देखने को मिल जाते हैं तो आपको first वाले option पर click कर देना announce color ID अब यहाँ पर आपको तीन option देखने को मिलते हैं always और उसके बाद only when using a headset never तो अब यहाँ पर यह दो option क्या है जब आप earphone use कर रहे हो या गाड़ी चला रहे हो तो यह वाला option क्लिक कर सकते हो और यदि चाहते हो कि आपका जो phone है हमेशा यह बताए कि आपको कौन phone कर रहा है तो आपको always वाला select कर लेना है तो जैसे हम always पर click कर देते हैं इसको select कर लेते हैं तो क्या होगा कि जब हमको कोई phone करेगा call करेगा तो यह बोल के यह बताएगा कि आपको इसने call किया जैसे विवेक सकसेनर ने call किया या जो भी आप जिस नाम से नंबर save किये रहोगे उस नाम से आपके phone पे यह बोला जाएगा अब जिसके phone में यह setting नहीं दिख रही है तो उनके लिए मैं यह बताना चाहूँगा कि बहुत सारे app आते हैं आप उनको install करके यह settings कर सकते हो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो एक like जरू करना और चैनल पर नहीं हो चैनल को subscribe कर लीजिए